Hello friends, welcome back to the channel. I hope आप सभी अच्छे होंगे और आप लोगों की प्रिपरेशन भी बहुत ही अच्छे तरीके से चल रही होगी। तो finally IBPS PO mains का एग्ज़ाम जो है ख़त्म हो चुका है। तो मैं आपको कट ऑफ के बारे में बताने वाली हूँ कि कट ऑफ कितने जाएंगे हर एक सेक्शन से, हर एक सब्जेक्ट से कि कितने कितने कट ऑफ जाने वाले हैं। साथ ही साथ क्वेश्चन कैसे थे, कैसे पैटर्न पर पूछे गए थे, ये सारे क्वेश्चंस के जवाब मैं आपको इस वीडियो में देने वाली हूँ। तो आप सबसे रिक्वेस्ट होगा आप लोग इस वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। सबसे पहले ये है कि IBPS PO prelims का जो हाँ IBPS PO prelims का कट ऑफ मैं पहले बता चुकी हूँ, इसीलिए बहुत सारे कैंडिडेट मुझे बोल रहे थे कि IBPS PO mains का भी आप लोग कट ऑफ बताइए। तो मैं इस टॉपिक पर वीडियो लाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी समझी। तो सबसे पहले हम लोग इंग्लिश के क्वेश्चन देखते हैं कि इंग्लिश के क्वेश्चन कैसे थे। तो इंग्लिश के क्वेश्चन जो थे वो पिछले साल से इस बार के क्वेश्चन जो थे वो हल्का सा थोड़ा सा क्वेश्चन टफ था, बिल्कुल दो परसेंट ढाई परसेंट जैसा क्वेश्चन टफ था। अगर हम लोग इसके कट ऑफ के बारे में बात करेंगे तो कट ऑफ जो है इंग्लिश का जाएगा आठ से ग्यारह, आठ से ग्यारह के बीच में आपका इंग्लिश का कट ऑफ आपको देखने के लिए मिलेगा। अगर इसके गुड अटैम्प्ट की बात करें तो फिफ्टीन टू ट्वेंटी के बीच में अगर आप अटैम्प्ट किए हैं तो बहुत अच्छी बात है। और इसका कट ऑफ जो होगा वो आठ से ग्यारह के बीच में आपका जनरल का कट ऑफ जाने वाला है। इंग्लिश में जनरल का कट ऑफ जो है वो आठ से ग्यारह जाने वाला है। अब हम लोग बात करते हैं रीजनिंग की। रीजनिंग के क्वेश्चन कैसे थे? तो रीजनिंग के क्वेश्चन ना बहुत ज़्यादा टफ पूछे गए थे ना बहुत ज़्यादा इजी पूछे गए थे। अगर हम लोग बात करते हैं इसके गुड अटैम्प्ट के बारे में तो अगर आप सिक्सटीन टू ट्वेंटी के बीच में अगर आप अटेम्प्ट अटेम्प्ट किए हैं तो बहुत अच्छा है, बहुत बहुत अच्छे मार्क्स हैं, गुड अटैम्प्ट है ये। और इसके अगर कट ऑफ के बारे में बात करेंगे, रीजनिंग के कट ऑफ के बारे में, तो छः से आठ कट ऑफ जाने वाला है। छः से आठ के बीच में आपको रीजनिंग का कट ऑफ आपको देखने के लिए मिलेगा। मैं जनरल की बात कर रही हूँ कि जनरल में छः से आठ कट ऑफ जाने वाला है। वहीं बात करते हैं जीए का। जीए का क्वेश्चन कैसा था तो सबसे पहले मैं बताती हूँ कि जीए का जो पिछले साल का जो ये था कट ऑफ था वो थ्री पॉइंट सेवन फाइव गया था जीए में सिर्फ। और इस बार के क्वेश्चन थे वो इस बार के क्वेश्चन बहुत अच्छे थे, डायरेक्टली क्वेश्चन, बहुत सारे क्वेश्चन जो थे बिल्कुल डायरेक्टली पूछे गए थे, बहुत डायरेक्टली क्वेश्चन थे। तो इसमें जो कट ऑफ जाने की संभावना है चार से छः, चार से छः आपका जीए का कट ऑफ आपका जाने वाला है। और अब बात करते हैं क्वांट सेक्शन का। क्वांट सेक्शन कैसा था क्वेश्चन, तो सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ, क्वांट के सेक्शन इतने ज़्यादा बुरे थे, इतने ज़्यादा डिफ़िकल्ट थे, इतने ज़्यादा टफ क्वेश्चन थे कि स्टूडेंट से बन ही नहीं रहा था क्वेश्चन। किसी का फ्रीक्वेंसी नहीं मैच कर रहा, किसी का डाटा नहीं मैच कर रहा, किसी को क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा, नंबर सीरीज इतना डिफ़िकल्ट था, स्ट्राइक रेट्स का क्वेश्चन बहुत ही टफ था। मतलब सारे क्वेश्चन इतने ज़्यादा क्वांट के डिफ़िकल्ट थे, इतने ज़्यादा डिफ़िकल्ट थे कि सारे सेक्शन में अगर देखा जाए तो क्वांट के क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा डिफ़िकल्ट पूछे गए थे। क्वांट के क्वेश्चन में सिर्फ दो ऐसे क्वेश्चन थे, दो टॉपिक से जो क्वेश्चन थे, मेंसुरेशन का क्वेश्चन और क्वाड्रेटिक इक्वेशन। ये जो ये ये जो दो क्वेश्चन जो मैं आपको मेंसुरेशन और क्वाड्रेटिक इक्वेशन के बारे में बता रही हूँ, बस ये दो क्वेश्चन ही थोड़े इजी थे, बनने लायक थे। बाकी कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं था जो इजी हो, सारे इतने डिफ़िकल्ट थे। किसी का क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा था तो किसी का डाटा नहीं मिल रहा था, किसी का डाटा समझ में नहीं आ रहा था, किसी का फ्रीक्वेंसी मैच नहीं कर रहा था, किसी का नंबर नहीं मिल रहा था, किसी का आंसर नहीं आ रहा था। ऐसे ऐसे प्रॉब्लम हुए थे क्वांट के क्वेश्चन में। तो मिला जुला के क्वांट का जो सेक्शन था बहुत ही ज़्यादा घटिया, बहुत ज़्यादा बर्बाद टाइप का क्वेश्चन था और स्टूडेंट बहुत ज़्यादा होपलेस हो चुके थे क्वांट के क्वेश्चन देखने के बाद। लेकिन अगर इसके कट ऑफ के बारे में बात करें तो दो से चार, दो से चार के बीच में आपको कट ऑफ देखने के लिए मिलेगा। दो से चार, मात्र दो से चार आपका कट ऑफ देखने के लिए मिलेगा। इससे ज़्यादा कट ऑफ हाई जाने वाला नहीं है। अगर आप दो तीन भी क्वेश्चन अगर बना कर आ गए होंगे तो आप कट ऑफ के बीच में आ गए हो, मतलब आप पार हो जाइएगा, आप इंटरव्यू देने के लिए बिल्कुल रेडी हो जाइएगा। तो आ, आ, मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो और इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आए होंगे, क्योंकि क्वेश्चन कैसे थे मैं आपको बिल्कुल आ, जो आ, जो मैं फ़ील की हूँ वही मैं आपको बता रही हूँ कि क्वेश्चन बिल्कुल कैसे थे। तो मैं हमेशा आपको इसी टाइप की वीडियो हमेशा लेकर आती हूँ और बताती हूँ कि कितना कट ऑफ जाएगा, कैसा क्वेश्चन था ये। इससे पहले भी मैं IBPS PO prelims के कट ऑफ बता चुकी हूँ, स्टेट बैंक का कट ऑफ बता चुकी हूँ, मेरे प्लेलिस्ट में लगा हुआ है, आप लोग जाकर देख सकते हो, जाकर देखिएगा, मेरे सारे कट ऑफ बिल्कुल 99% सही गए हैं। तो I hope ये वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा होगा, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। धन्यवाद।